देखिए, जो हमारा टॉपिक चल रहा था वो कोडेटा फाइलम के ऊपर था, यानी कि कोडेटा फाइलम का कंप्लीट क्लासिफिकेशन। और इसमें हम इनका क्लासिफिकेशन करते हुए जो सेकंड ग्रुप था क्रेनिएटा, उसके सब फाइलम वर्टिब्रेटा की बात कर रहे थे। और जो वर्टिब्रेटा सब फाइलम है उसके यहाँ पे दो डिवीज़न थे। पहला डिवीज़न था इसका एग्नेथा और दूसरा डिवीज़न था इसका ग्नैथोस्टोमेटा। हमने पिछली वीडियो तक एग्नेथा जो डिवीज़न है उसको डिस्कस कर लिया था। आज हम ग्नैथोस्टोमेटा यानी कि वर्टिब्रेटा सब फाइलम का दूसरा डिवीज़न डिस्कस करेंगे। तो हमने पिछले वीडियो में क्या-क्या चीज़ देखी, देखिए फाइलम जो कोडेटा है इसके यहाँ पे सेकंड ग्रुप चल रहा था, सेकंड ग्रुप जो कि हमारा क्रैनिएटा ग्रुप था, यानी कि क्रैनियम रखने वाले जो एनिमल है उनकी स्टडी। ठीक है, पहला जो इसका ग्रुप था वो एक्रेनेटा था, यानी कि उन एनिमल्स में क्रेनियम प्रेजेंट नहीं था। इसके बाद में अगर हम बात करें क्रेनियम की, तो क्रेनियम यहाँ पे ग्रुप जो है उसको एक ही सबफाइलम में डिवाइड किया गया है, यानी कि क्रेनियम ग्रुप में सिर्फ एक ही सबफाइलम को रखा गया है जो कि वर्टिब्रेटा है, वर्टिब्रेट्स एनिमल का। तो यहाँ पे हम इनको इंडिकेट कर देते हैं। कोडेटा तो फाइलम हो गया, जबकि ये इसका क्या हो गया, सब फाइलम हो गया। अगर हम इससे पहले ग्रुप की बात करें क्रेनियम की, तो वहाँ पर तीन सब फाइलम आए थे, हेमिकोडेटा, यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा। देन उसके बाद अगर हम कंटिन्यू बात करें तो चौथे नंबर का जो सब फाइलम आता है कोडेटा का, वो वर्टिब्रेट्स एनिमल का है। देखिए अब वर्टिब्रेट सब फाइलम को भी यहाँ पे दो डिवीज़न में डिवाइड किया गया था, दो डिवीज़न। इसका हम पहला अगर डिवीज़न देखें तो वो था एगनेथा का, यानी कि उन एनिमल्स का जिनके जो माउथ है उनमें जबड़े एब्सेंट थे। ठीक है, जबकि जो दूसरा दूसरा डिवीज़न था वो ग्नैथोस्टोमेटा का था, यानी कि वे एनिमल जिनमें जॉ प्रेजेंट होती है। ठीक है, पिछले वीडियो तक हमने एगनेथा का वर्णन किया था। एगनेथा में क्या था, जो हमारा एगनेथा डिवीज़न है उसके यहाँ पे दो क्लासेस थी। पहले जो क्लास थी वो ओस्ट्रेकोडर्मी थी, ठीक है, जो कि विलुप्त प्राणियों की क्लास थी, यानी कि विलुप्त हो चुके एनिमल आते हैं। जबकि जो दूसरी क्लास थी इसकी वो साइक्लोस्टोमेटा की थी, अब साइक्लोस्टोमेटा क्या है? इनमें उन एनिमल्स को इंक्लूड किया गया है जो कि साइक्लो यानी कि चक्र के टाइप का स्टोम रखते हैं, यानी कि माउथ रखते हैं, ठीक है। यानी कि इनका जो, जिनका जो मुख है या माउथ है वो किस प्रकार का है? चक्कर के टाइप का। तो उन एनिमल्स को साइक्लोस्टोमेटा क्लास में रखा गया है। और इनमें अगर हम इनकी मोस्टली बात करें तो पेट्रेमाइजोन आता है इसमें, पेट्रेमाइजोन, और दूसरा जो आता है इसमें वो मिक्साइन आता है, ठीक है। दोनों ही जो एनिमल्स हैं वो साइक्लोस्टोमेटा क्लास के अलग-अलग ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। पेट्रेमाइजोन और मिक्साइन का हमने पिछले वीडियो में डिस्कशन कर लिया था। अब इसके बाद बात करते हैं सेकंड डिवीज़न यानी कि ग्नेथोस्टोमेटा की, जिनमें जो जा होती है वो प्रेजेंट होती है। तो देखिए ग्नेथोस्टोमेटा जो एनिमल्स हैं, इन एनिमल्स को दो superclass में डिवाइड किया गया है। पहली जो इसकी superclass होगी वो Pisces की होगी, जबकि जो इसकी दूसरी superclass होगी वो इसकी टेट्रापोडा एनिमल्स की होगी, ठीक है। दोनों में डिफरेंट है, यानी कि ग्नेथोस्टोमेटा में Pisces में जो एनिमल्स आते हैं उनमें ट्रू फिशेज इंक्लूड की गई है, यानी कि वास्तविक जो मछलियाँ हैं उनको सम्मिलित किया गया है। और ये मोस्टली एक्वाटिक होते हैं, यानी कि इनमें आने वाले जो एनिमल्स हैं वो एक्वाटिक प्रकार के होंगे, जल में पाए जाने वाले होंगे। जबकि जो टेट्रापोडा है उनमें जो एनिमल्स हैं वो कम तो एक्वाटिक होंगे, बट मोस्टली जो होंगे वो टेरेस्ट्रियल होंगे, यानी कि स्थल पर पाए जाने वाले। और इसमें इसका जो मोस्ट जो गुण है वो फोर फुटेड का है, यानी कि चार पैरों का पाया जाना, ठीक है। इसलिए इसको बोलते हैं टेट्रापोडा। पोडा मीन्स होता है यहाँ पे पैर और टेट्रा मीन्स होता है यहाँ पे चतुष्क, यानी कि चार। सबसे पहले बात करेंगे हम Pisces ग्रुप की। तो यहाँ पे जो Pisces है उनके बेसिक कैरेक्टर को स्टडी करेंगे। देखिए यहाँ पे इनको ट्रू फिशेज क्यों कहा गया है, क्योंकि फिश के जैसे एनिमल्स पीछे भी आ चुके हैं, इसलिए वो तो जो एनिमल थे वो वास्तविक फिश न होकर के कैसे थी, अवास्तविक मछलियाँ थी। और ये जो मछलियाँ थी, यानी कि ये मछलियों के जैसे जो एनिमल्स थे वो साइक्लोस्टोमेटा क्लास में प्रेजेंट थे, यानी कि इन एनिमल्स के जो बॉडी का आकार है वो मछलियों के जैसा ही था, सिर्फ इसमें जो इनका मुख होता है वो चक्कर के रूप में होता है, इसलिए इन्हीं के गुणों के कारण इनको अवास्तविक मछलियों के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे साइक्लोस्टोमेटा जो क्लास है उसमें अवास्तविक मछलियाँ आती हैं, जबकि जो Pisces ग्रुप है इसमें आपको रियल फिशेज देखने को मिलेंगी, यानी कि जिन मछलियों को या जिन एनिमल को हम मछलियाँ बोलते हैं वो Pisces ग्रुप में बिलोंग करती हैं।
तो सबसे पहले हम ग्नैथोस्टोमेटा के कुछ मोस्ट बेसिक कैरेक्टर को स्टडी करेंगे और साथ में दोनों superclass को यहाँ पे स्टडी करेंगे। एक सेकेंड डिवीजन सब फाइलम वर्टिब्रेटा का, जो कि नैथोस्टोमेटा है। इनके दो मोस्ट फीचर हैं, उनको याद रखना। पहला जो इसका मोस्ट फीचर है वो ये है कि इन एनिमल्स में जा प्रेजेंट होती है, जो कि जो दूसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट फीचर है वो पेयर्ड लिम्ब का है, यानी कि पेयर्ड लिम्ब प्रेजेंट होते हैं, युग्मित उपांग उपस्थित होते हैं। ये दोनों फीचर ग्नैथोस्टोमेटा के हैं। अब इनके superclass की बात करते हैं तो ग्नैथोस्टोमेटा को दो superclass में डिवाइड किया गया है। पहली जो इसकी superclass है वो Pisces है। देखिए Pisces जो superclass है उनमें उन वर्टिब्रेट्स एनिमल को इंक्लूड किया गया है जिनके बॉडी के अंदर जो जा है वो प्रेजेंट होती है और साथ ही इनमें सारी फिशेज जो हैं वो इंक्लूड की गई है। सभी फिशेज जो आती है इसमें सम्मिलित किए गए हैं, यानी कि वास्तविक जो मछली है वो। अगर हम इनके एक एक जनरल कैरेक्टर को डिस्कस करें तो पहला इसका जनरल कैरेक्टर होगा विकसित कशेरुक जंतु होंगे। दूस-, दूसरा इनका जो मुख होगा वो वास्तविक जबड़ों से घिरा होगा। इनकी बॉडी के ऊपर फिन प्रेजेंट होते हैं जिनसे ये गमन करते हैं और बॉडी पे इनके स्कल पाए जाते हैं जिन्हें सल्क बोलते हैं। ये एक्वाटिक एनिमल होते हैं जो कि मैराइन वाटर में पाए जाते हैं। वह वाटर फ्रेश भी हो सकता है, यानी कि फ्रेश वाटर में भी प्रेजेंट होते हैं। अगर हम इसमें नोटोकॉर्ड की बात करें तो नोटोकॉर्ड यहाँ पे रिप्लेस हो जाती है वर्टिब्रा कॉलम में, और वर्टिब्रा जो कॉलम होती है वो वेल डेवलप होती है, यानी कि सुविकसित। देखिए साइक्लोस्टोमेटा जो क्लास थी उनके जो एनिमल्स थे उनका जो माउथ था वो गोल टाइप का था, लेकिन यहाँ पे जो इनका माउथ होगा वो गोल नहीं होगा, ठीक है। देखिए साइक्लोस्टोमेटा में दो पार्श्व नेत्र और एक बीच में पीनियल नेत्र प्रेजेंट थी, लेकिन यहाँ पे पीनियल नेत्र जो है वो प्रेजेंट नहीं होगी।
एब्सेंट होती है, यानी कि अनुपस्थित। इनमें जो आई होती है वो पेयर्ड होती है। ये एनिमल जो होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं, यानी कि शीत रक्तधारी, जिन्हें हम पोइकिलोथर्मल एनिमल बोलते हैं। अब पोइकिलोथर्मल एनिमल क्या होते हैं? तो वे एनिमल जो कि बाह्य, वे एनिमल जो कि बाह्य एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, अपने बॉडी का जो टेम्परेचर होता है उसको चेंज करते रहते हैं, ठीक है, उन्हें असमतापी एनिमल कहते हैं, यानी कि पोइकिलोथर्मल एनिमल। भाई बॉडी का जो टेम्परेचर है वो बाह्य एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बदल लेते हैं तो असमतापी एनिमल कहलाते हैं। और ये जो गुण है वो पीसीज ग्रुप के एनिमल्स में पाया जाता है। अगर हम इनके अगर हम इनके शरीर की बात करें तो इनका जो शरीर है वो लंबा होता है, नौकाकार आकृति का होता है और दोहरा रेखित होता है, यानी कि स्ट्रीम्ड होता है। शरीर लंबा, धारा रेखित, सिर धड़ व पुच्छ में डिवाइड रहती है। इनमें जो नेक होती है, गिरवा जो होती है वो एब्सेंट होती है। त्वचा में इनके स्लाइम ग्लैंड्स होती हैं। इनकी जो बॉडी होती है वो डर्मल सल्कों से ढकी होती है, Body covered by dermal scales, ठीक है। लेकिन कुछ इसमें क्या होते हैं, अपवाद आती हैं, उनके यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। कौन कौन सी जो फिशेज हैं जिनकी जो बॉडी है वो कवर्ड नहीं होती है डर्मल स्केल से, तो कैट फिश है जो कि डर्मल स्केल्स का आवरण नहीं रखती है। और इनके अलावा दूसरी आती है टॉर्पीडो, ठीक है, ये मछली भी सल्क रहित होती है, बॉडी पे सल्क एब्सेंट होते हैं। बेलागोनिया फिश आती है, इसकी बॉडी के ऊपर भी जो स्कल्स होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, यानी कि ये बिना सल्क के मछलियाँ हैं। कैटफिश है, टॉर्पीडो है और बेलागोनिया फिश है। इसको अंडरलाइन कर लेना। अगर हम इनके कंकाल की बात करें तो इनका कंकाल जो होता है एंडोस्केलेटन, एंडोस्केलेटन वो कार्टिलेज और बोन्स का बना होता है, यानी कि उपास्थि और अस्थियों का बना होता है। बोन्स अस्थियाँ और कार्टिलेज उपास्थियाँ। इनके जो एक्सटर्नल नोस्ट्रिल होते हैं, यानी कि बाह्य नासा छिद्र, वो एक जोड़ी प्रेजेंट होती है। ठीक है, एक्सटर्नल नोस्ट्रिल एक जोड़ी। पिछला जो साइक्लोस्टोमेट जो क्लास थी साइक्लोस्टोम, उनमें भी जो एक्सटर्नल नोस्ट्रिल थी वो एक ही जोड़ी प्रेजेंट थी, इसलिए इनको बोलते हैं मोनोराइनस। मोनोराइनस। अगर हम इनके सेक्स की बात करें तो ये यूनिसेल यूनिसेक्सुअल होते हैं, एकलिंगी होते हैं ये, ठीक है। लेकिन इनके जो गोनड्स होते हैं वो पेयर्ड के रूप में होते हैं, जनद गोनड पेयर्ड होते हैं। इनका जो हार्ट होता है वो प्रेजेंट होता है, लेकिन उसमें जो चैम्बर होते हैं वो दो ही होते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं वीनस हृदय। हार्ट प्रेजेंट जिसमें टू चैम्बर होते हैं और इस कंडीशन को बोलते हैं वीनस हार्ट। देखिए वीनस हार्ट से मतलब क्या होता है, जो वीनस हार्ट होता है उनमें जो ब्लड होता है वो अशुद्ध होता है पूरी बॉडी में, और अशुद्ध रक्त को जो हार्ट है वो शुद्धिकरण के लिए क्लोम में भेजता है, और जो क्लोम होता है वो उनका प्योरीफिकेशन करके बॉडी के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। इसलिए यहाँ पर जो ब्लड का एक पथ बनता है वो केवल एक ही प्रकार का बनता है, यानी कि एक साइड से बनता है, इसलिए इनको बोलते हैं एकल परिसंचरण तंत्र, यानी कि इनमें जो ब्लड का वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है वो यूनी प्रकार का होता है। अगर इनके अलावा और हम बात करें इनके जनरल फीचर्स की, तो इनके बॉडी में जो आरबीसी होती है वो न्यूक्लिएटेड होती है, यानी कि केंद्रक युक्त होती है। जबकि जो इनमें एक्सटर्नल और मीडियम जो आई होते हैं, यानी कि बाह्य और मध्य जो कर्ण होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। जबकि साथ में इनमें केवल इंटरनल ईयर पाए जाते हैं, यानी कि अंतःकर्ण पाए जाते हैं। ठीक है, अंतःकर्ण में तीन अर्धवर्ताकार नलिकाएं पाई जाती हैं, सेमी सर्कुलर ट्यूब्स, जो कि संतुलन बनाने का काम करती हैं। नेक्स्ट, इनमें जो नेत्र होती हैं उन पे पलकें अनुपस्थित होती हैं, यानी कि बिना पलकों के नेत्र पाए जाते हैं। जबकि जो इनका वृक्क होता है किडनी, वो मीजोनेफ्रिक टाइप की होती है।
नेक्स्ट, इनके यूरिनरी ब्लैडर की बात करें तो इनमें एब्सेंट होता है, यानी कि जो मूत्राशय होता है वो एब्सेंट होता है। नेक्स्ट, कार्टिलेज जो फिश है वो उत्सर्जन के रूप में यूरिया को एक्सक्रीट करती है, जबकि मैराइन बोनी फिश होती है, यानी कि समुद्री अस्थिल जो मछलियाँ होती हैं उनमें उत्सर्जन के रूप में टी एम ए को रिलीज किया जाता है, यानी कि टेट्रामिथाइल एमीन ऑक्साइड को। नेक्स्ट, जो मैराइन फिश होती है, यानी कि समुद्री लवणीय मछलियाँ जो बच गई, जो बची हुई जो समुद्री लवणीय मछलियाँ हैं उनमें उत्सर्जन जो होता है वो अमोनिया के रूप में त्यागा जाता है। बोनी फिश जो है उनमें एक वाताशय पाया जाता है, यानी कि एयर ब्लैडर, और ये इन एनिमल्स में तैरने में और उनके शोषण में हेल्प करता है। नेक्स्ट, इनके अलावा अगर और फीचर की बात करें तो 28 जो फीचर है वो यूनिसेक्सुअल एनिमल को बताता है, यानी कि ये जो पीसीज ग्रुप में एनिमल्स हैं वो एकलिंगी है। नेक्स्ट, इनमें जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों प्रकार का होता है, यानी कि कुछ एनिमल्स में बाह्य निषेचन पाया जाएगा जबकि कुछ एनिमल्स में आंतरिक निषेचन पाया जाएगा। नेक्स्ट, इन एनिमल्स में ई ई एम एब्सेंट होता है, यानी कि एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन, यानी कि भ्रूणीय जो अतिरिक्त झिल्लियाँ होती है वो अनुपस्थित होती हैं, इनके कारण इन्हें अनएमनियोटा ग्रुप में रखा जाता है। नेक्स्ट, जो इनमें डेवलपमेंट है वो डायरेक्ट प्रकार का होता है, यानी कि इनमें लार्वा फॉर्म एब्सेंट होती है। नेक्स्ट जो फीचर है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी कि शिशु मछलियों को क्या कहते हैं, तो शिशु मछलियों को यहाँ पे फ्राई कहते हैं। और लास्ट इसका जो जनरल फीचर है कि इन एनिमल्स में यानी कि फिशेज में माइग्रेशन देखने को मिलता है, जिनका डिस्कशन हम सेक्शन सी में करेंगे। लेकिन नेक्स्ट वीडियो में हम पीसेज जो superclass है उनके डिवीजन की बात करेंगे और उनके क्लासिफिकेशन।